हेलो एवरीवन, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने परिवार Engineers Adda247 पर। मेरा नाम है अभिषेक कौशिक। एक बड़े इंफॉर्मेशन के लिए बात कर लेते हैं। SSC JE over हो चुका है, आपको पता है 9, 10, 11 तारीख को पेपर था जो कि कंप्लीट हो चुका है। जिसका जैसा एग्जामिनेशन गया था हो गया है, अब अच्छा गया है, वेल एंड गुड, बधाई हो आपको। नहीं अच्छा गया, मान लो कम अटेम्प्ट हुए हैं, तो फिर भी दिक्कत मत मानो, क्योंकि आगे बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, तो उस पर फोकस करना चाहिए मेरे हिसाब से। फ्यूचर की तरफ देखना चाहिए, ना कि जो बीत गया उस पर आप सोचते रहो, उस पर बात करते रहो। तो आज मैं इसीलिए आपके सामने आया हूँ कि SSC JE over हो चुका है, अब क्या करें, है ना। एक बड़ा क्वेश्चन तो माइंड में आता है ना भाई, जिनका एग्जामिनेशन अच्छा हुआ है तो वो CBT 2 के लिए मेहनत करेंगे, लेकिन जिनका एग्जामिनेशन अच्छा नहीं हुआ वो क्या करें, है ना। बहुत सारे बच्चे ऐसे भी तो हैं तो जिनका एग्जामिनेशन अच्छा नहीं हुआ तो उनके बारे में भी तो बातें होनी चाहिए ना। जिनका सिलेक्शन हो जाता है या जिनका एग्जामिनेशन अच्छा हुआ है, जिनका अटेम्प्ट अच्छा हुआ है, उनके बारे में तो सभी चर्चा करते हैं। लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट हमारे दोस्त ऐसे भी हैं जिनका एग्जामिनेशन अच्छा नहीं हुआ, बहुत सारे रीजन से। ज़रूरी नहीं है उन्होंने मेहनत नहीं की यही रीज़न होगा, मेहनत भी हो, होती है, बढ़िया मेहनत भी की है, वो 2 घंटे में परफॉर्मेंस नहीं दे पाए या कुछ परेशानी आ गई या घर में कुछ प्रॉब्लम आ गई, उसकी वजह से सोचना पड़ रहे थे, सोच में पड़ गए थे। बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं, है ना। There are so many reasons जिस वजह से एग्जामिनेशन अच्छे नहीं होते हैं, है ना। बट क्या वहाँ लाइफ खत्म हो जाती है? नहीं, लाइफ चलती रहती है और एग्जाम कभी भी लाइफ नहीं होती, ये सही समझ लो आप पहले, है ना, कि एग्जामिनेशन आएंगे जाएंगे आएंगे जाएंगे। जैसे अटल बिहारी वाजपेयी कहते थे कि सरकारी आएंगे, सरकार आएंगी जाएंगी, लेकिन ये देश रहना चाहिए, देश का अस्तित्व रहना चाहिए। ऐसे ही नहीं, ऐसे ही हम बोल सकते हैं कि एग्जाम आएंगे जाएंगे, लेकिन आपका सिलेक्शन मैटर करता है कि आप सिलेक्शन होता है या नहीं होता है, है ना। ये एग्जामिनेशन हो गया, भूल जाओ इसको। अगर अच्छा गया तो वेल एंड गुड, उसमें प्रिपरेशन में रेडी रहो। अगर अच्छा नहीं गया तो अब हमारे सामने क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ है। अगर अच्छा गया भी है तब भी, क्योंकि आप वो सारी अपॉर्चुनिटीज़ को भी फिलअप करोगे, है ना। तो SSC JE 2023 जो है कंप्लीट हो चुका है ये, है ना। तो इसमें अब इसके अलावा क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ है, पहले तो उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। एक तो PGCL आपके सामने आ गया है, आपको पता ही होगा, है ना। एक अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ है PGCL, उस पर आप फोकस कर सकते हो। DDA JE अभी एग्जाम हुआ नहीं है, तो ये एग्जामिनेशन आपके लिए काफ़ी बड़ी अपॉर्चुनिटीज़ है, क्योंकि DDA में ASO वाली जो पोस्ट है उसके लिए एग्जामिनेशन हो चुका है, असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर का। DDA JE का, जूनियर इंजीनियर का अभी एग्जामिनेशन होना बाकी है, तो अच्छी खासी पोस्ट है। और DDA में मतलब दिल्ली में आपको काम करने का मौका मिलेगा, तो ये this, this is the one of the best मैं मानता हूँ, क्योंकि इसमें DDA के क्वार्टर भी होते हैं दिल्ली में, आपको बताऊँ तो आपको रहने के लिए अलग से क्वार्टर लेने की जरूरत नहीं होगी। दिल्ली के DDA के क्वार्टर बहुत बेहतरीन होते हैं, आप वो लोगे, है ना, जब आपकी जॉब लग जाएगी। साथ में एक पंजाब JE का भी आया हुआ है, PGCL वाला, PSSC वाला, है ना, वो भी एक आपके पास अपॉर्चुनिटीज़ है, तो उस पर भी फोकस कर सकते हो।
साथ बाई साथ एक मैं बोलना चाहता हूँ, अभी नोटिफिकेशन नहीं आया आरआरबी JE का, बट उम्मीद है आने की, है ना, क्योंकि 24 में इलेक्शन मैंने बोला था आपको, अगर 24 में इलेक्शन है तो उससे पहले सरकारें क्या करती हैं, यूथ को रिझाने के लिए कि उनके वोट चाहिए हमें, वो नोटिफिकेशन रिलीज़ करते हैं, वैकेंसीज निकालते हैं, चाहे वो टीचिंग एग्जाम्स की बात हो, चाहे वो इंजीनियर की बात हो, चाहे वो सीजीएल के किसी भी डिपार्टमेंट की बात हो, हर एक एग्जामिनेशन में आपको ऐसा देखने को मिला होगा, जैसे 2019 में देखने को मिला था हमें, है ना। तो अब हाई चांसेस हैं कि आरआरबी JE आपको देखने को मिल सकता है, है ना। और आरआरबी JE अगर आएगा तो आरआरबी एएलपी भी साथ साथ देखने को मिलेगा फिर, है ना, ठीक है। आरआरबी एएलपी भी देखने को मिल सकता है। आरआरबी एनटीपीसी शायद ना देखने को मिले दोबारा से, क्योंकि अभी जस्ट खत्म हुई है उसकी चीज़ें, है ना। बट ये दोनों एग्जामिनेशन तो दिख सकते हैं मेरे हिसाब से, है ना। और दोनों एग्जामिनेशन भर भर के वैकेंसीज निकालते हैं, करीबन बारह पंद्रह हज़ार इसमें आती है आरआरबी JE में, इसमें भी अच्छी खासी आती है आरआरबी एएलपी में। तो ये अगर आ जाता है नवंबर में मे बी, है ना, मैं श्योर नहीं हूँ अभी भी, मैं अब आपको दोबारा बता दूँ ना, मेरे पास कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन है कि बहुत कंक्रीट कोई इन्फॉर्मेशन है, मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, है ना। अगर ये आ जाता है तो फिर आपके पास टाइम नहीं मिलेगा कि आप आगे फॉरवर्ड कर लो और एक महीने में तैयारी कर लो। ऐसा पॉसिबल ही नहीं हो पाता कि उसके बाद आप तैयारी करके एग्जामिनेशन निकाल लो, क्योंकि नोटिफिकेशन निकाल निकलने के बाद मुश्किल से एक महीना बचता है एग्जाम होने में, है ना, फिर एकदम से एग्जामिनेशन हो जाता है। तो मेरा अभी ये फोकस है आपके लिए, या मेरी रेस्पॉन्सिबिलिटी ये है, अभी आप एक काम कर सकते हो, इस पे फोकस करो, डीडीए JE वाले पे, पीजीसीएल पे फोकस करो, और जो आ, आपका पंजाब वाला है उस पे फोकस करो। साथ बाई साथ ये इसको भी फोकस करते चलो, है ना। आरआरबी JE बहुत सारे स्टूडेंट पढ़ भी रहे हैं हमारे साथ एप्लीकेशन पे भी, वो आरआरबी JE की तैयारी कर रहे हैं अभी, है ना। क्योंकि देखो अगर तैयारी इसकी कर लोगे तो ऐसा नहीं है कि बेकार जाएगी वो। अगर आपने इसमें मैथ्स का पोर्शन कवर कर लिया तो भाई ये वाला मैथ्स जो है वो डीडीए में भी तो दिखाई दे रहा है आपको, या डीडीए वाला उसमें दिखाई दे रहा है, तो फिर अलग तो नहीं है। तो अच्छी बात तो ये है कि SSC JE over हो चुका है और जिनका सीबीटी टू है वो SSC JE की तैयारी कर ही रहे होंगे साथ बाई साथ, लेकिन साथ बाई साथ आप इन पे भी फोकस कर सकते हो ना। मैं ये पोर्शन, ये बात बा, आ, बोलना चाह रहा हूँ। अगर जिनका अच्छा नहीं हुआ वो तो ऑटोमेटिकली आपको पता चल जाए, चल गया होगा, अटैम्प्ट करते ही आपको आइडिया लग गया होगा भाई मेरे कितने अटैम्प्ट हुए, क्या मैं निकलने वाला हूँ नहीं निकलने वाला हूँ, खुद को पता होता है वो, है ना। तो अगर नहीं निकलने वाला फिर तो आपके लिए हाई चांसेस है, ये दोनों एग्जाम तो बहुत हाई चांसेस है कि इनके निकलने की संभावना है, है ना। डीएफसीसीएल अभी एग्जामिनेशन हुआ है, आपको पता ही है, होपफुली चांसेस दिख सकते हैं डीएफसीसीएल के भी, है ना। और डीएफसीसीएल अगर दिख जाता है तो अच्छी खासी वैकेंसी यहाँ आएगी। नॉन टेक पूरा का पूरा गेम रोल प्ले करेगा यहाँ। साथ में डीआरडीओ 2022 में देखने को मिला था, अगर आप डीआरडीओ दोबारा से देखने को मिलता है यहाँ पे तो एक बड़ी अपॉर्चुनिटीज़ आपके सामने फिर खड़ी हो जाएगी, है ना। तो ये दो तीन एग्जामिनेशन तो ऐसे हैं भाई, यहाँ पे चीज़ें बन सकती हैं। साथ बाई साथ अगर डी ट्रिपल एस बी की बात करें, क्योंकि मैं इसलिए बात कर रहा हूँ डी ट्रिपल एस बी की अभी, क्योंकि D triple S B JE जो होता है, डी ट्रिपल एस बी की आपकी वैकेंसीज उसमें देखने को मिली है टीचिंग में, है ना। पीजीटी की वैकेंसीज देखने को मिली है पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की। तो अगर D triple S B teacher की वैकेंसी निकाल रहा है तो हाई चांसेस हैं आपके JE के निकलने के भी, क्योंकि पैटर्न डी ट्रिपल एस बी का ऑलमोस्ट सेम ही है, है ना। बीस बीस क्वेश्चंस के सेट बनते हैं, पांच सेट। तो मेरा ये मानना है कि अगर ये दिख जाता है आपको एक दो महीने में, है ना, तो भाई फिर अलग से इसकी तैयारी करोगे, वहाँ भी गेम रोल प्ले करेगा, मतलब वो इतनी सारी तैयारी करना। मेरा ये मानना है ये सारे एग्जामिनेशन एक दूसरे से लिंक भी हैं। तैयारी ऐसा नहीं होगी कि आप आज एक ही कर रहे हो दूसरे की हो ही नहीं रही है, नहीं, होती जा रही है, है ना। तो इस केस में क्या करना चाहिए, इतने सारे एग्जाम्स को एक साथ मैनेज करना सबसे अच्छी बात ये होगी, क्योंकि ऑलमोस्ट सिलेबस सबका सेम होता है, टेक्निकल का, नॉन टेक्निकल, थोड़ा बहुत वेरिएशन होता है, वो मैं आपको कवर भी कर दूंगा कैसे वेरिएशन को उसको टैकल करना है, ठीक है। अब इतने सारे एग्जामिनेशन की तैयारी कैसे करें, ये एक बड़ा क्वेश्चन माइंड में उठता है आप सब लोगों के। तो एक तरीका, एक चीज़ तो आपके सामने खुलती है यूट्यूब कि हाँ यूट्यूब से कर लें, बट यूट्यूब पे इतना ज़्यादा डिफ्लेक्शन होता है, इतना ज़्यादा डिस्ट्रक्शन भी होता है कि वहाँ से आप तैयारी उतनी सक्सेसफुली नहीं कर पाते हो, है ना। होती तो है तैयारी बट वो आधी अधूरी होती है। बट वही एक कहावत है ना इंग्लिश में कि little knowledge is dangerous for everything, कि जो अल्प ज्ञान होता है वो बहुत खतरनाक होता है, है ना। तो पूरा ज्ञान लेना चाहिए मेरे हिसाब से। उसके लिए मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हो तो आप हमारी क्लासेस में आ सकते हो भाई। और आने का तरीका क्या है मैं बता देता हूँ आपको करना क्या है। यहाँ पे जैसे ही आप सर्च करोगे Adda247, वेबसाइट आपको ओपन करनी है। अगर आप ऐप डाउनलोड है आपके पास तो ऐप से कर सकते हो। Adda247.com पे जाना है, यहाँ पे ऑल कोर्सेज लिखाई दे रहे दिख रहे हैं, इस पर क्लिक करके जैसे ही आप JE and AE section पे जाते हो उस पर क्लिक कर लेना। अब देखो जो भी आपकी ब्रांच है, मान लो आपकी सिविल है, मैकेनिकल है, इलेक्ट्रिकल है, जो भी ब्रांच है उस पर क्लिक करना है। तो जितने भी नए स्टूडेंट हैं जिन्होंने आज तक यूज़ ही नहीं किया है हमारा प्रोडक्ट, मैं I request all of you कि इसको यूज़ करने के बाद आप दोबारा मुड़ के ही नहीं देखोगे पीछे, है ना। सारी एक साथ तैयारी हो जाएगी सारे एग्जाम्स की। कैसे करना है मैं तरीका बता देता हूँ। मान लो आप सिविल के हो, है ना, मान के चल रहा हूँ मैं सिविल के हो, मैकेनिकल वाले यहाँ जाएंगे, इलेक्ट्रिकल वाले यहाँ क्लिक करेंगे। मान लो आप सिविल के हो, सिविल वाले पे इंजीनियरिंग महापै के वो ऑप्शन दिख रहा है। ये ऐसा प्रोडक्ट है, ये ऐसी चीज़ है जिसमें सारे के सारे क्लासेस आपको एक साथ मिलेंगे, चाहे वो आरआरबी हो, चाहे वो SSC JE हो, चाहे वो डीडीए हो, चाहे वो पीजीसीएल हो, चाहे वो डीएफसीसीएल हो, चाहे वो डीआरडीओ हो, चाहे वो डी ट्रिपल बी हो, हर एक क्लास, हर एक क्लास लाइव रिकॉर्डेड, साथ में टेस्ट सीरीज, साथ में ई बुक्स, बहुत सारा मटेरियल आपको यहाँ पे मिल जाता है। तो ये तो बेस्ट है, मतलब इससे बेस्ट कुछ नहीं हो सकता। आज इससे बेस्ट एक चीज़ और हो रही है कि इसमें साथ साथ आपको डबल वैलिडिटी भी दिखाई दे रही है, है ना। डबल वैलिडिटी का मतलब है सेम प्राइस में आपको दो साल तक मिल जाएगा। अभी यहाँ पे तेरह हज़ार एक सौ चौहत्तर रुपये हैं, बट ये बहुत ज़्यादा है। इसको कम करने का तरीका क्या है भाई? कम करने का तरीका है यहाँ पे आप कूपन कोड लगाओगे, वो कूपन कोड क्या होगा, वाई पाँच सौ सोलह। तो जैसे आप वाई पाँच सौ सोलह लिखते हो, यहाँ पे अप्लाई करते हो, अप्लाई करते ही आपको यहाँ पे एक डिस्काउंट दिखेगा, दिख रहा है डिस्काउंट, ठीक है, ये दिख रहा होगा आई थिंक आपको, है ना। यहाँ पे आप देख भी पा रहे होंगे। तो बारह प्लस बारह पूरे के पूरे दो सालों तक तो आपके पास ये रहने वाला है, सेम प्राइस पे होगा, तो फ़ायदा आपका ही होना है। वाई पाँच सौ सोलह जैसे आपने लगाया है, यहाँ पे ग्यारह हज़ार नौ सौ चौंतीस रुपये का डिस्काउंट मिल जाता है, पैंतीस सौ चौंसठ रुपये में, लगभग पैंतीस सौ रुपये में आपका ये पूरा का पूरा आपके पास हो सकता है, है ना। इसके प्राइस और बढ़ जाए तो उससे पहले फ़ायदा है आपका, ये ज्वाइन कर लो, है ना, ये बेस्ट होगा। और इतने सारे एग्जाम्स को केटर करने का फ़ायदा यही है कि ये ज्वाइन करो, इसमें सारी एक साथ क्लासेस आपको मिलती रहेगी, तो सो दैट आपका SSC JE भी तैयार होता रहेगा, आरआरबी JE भी तैयार होता रहेगा, है ना। और फैकल्टीज़ विद गुड एक्सपीरियंस आपको इंश्योर करेगी कि आपका सिलेक्शन जल्दी से जल्दी हो, ठीक है। होपफुली ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, इसको लाइक कर देना अगर पसंद आई हो तो, और अगर आपकी कोई क्वेरी है तो वो आप कमेंट सेक्शन में डाल सकते हो, और इस सेशन को जरूर शेयर करके और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है, ठीक है। Bye bye, take care, have a nice day.